हाँ जी ससी काल मैं कुदीप सिंग सिद्धू ते अपा लड़ी वार चार्चा कर रहे हैं साव इनिस्पेक्टर दे प्राणे कोशन कम्प्यूटर दे प्राणे कोशन जड़े दो हियार इक्की बड़े पेपर दे बिच आये होया इस तो पहला आप दो वीडियो बना आ चुक सारे कोशन उखे निएगे विच्छो थोड़े बहुत है गया पर जे कर अपा ए सारी थियोरी पढ़ लांगे नाल नाल ते फिर सोड़े कोशन उत्थे सॉल्व होंगे फिर नहीं होगा के आप आनों अखे लगना थोड़े नहीं चीज़ां है गी आने पर आप ए नहीं कह स सदे कोशन पाई होई सी ठीक है सो में ही होने फिर भी बढ़ डी पोस्त है साब इंस्पेक्टर था ना सो दे विच बढ़िया लेवल आउगा पाई निकाय सकते भी सोख आउगा तां करके मैं उसे वे नहीं करा रहां कले आंसर नहीं दून दस रहां डिटेल दे विच आप आप लास्ट देवेच गाल कीती सी प्रोग्राम काउंटर सी जड़ा हो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन दा ड्रेस होल्ड करदा सी सो एदे ची कम्यूलेटर पुछ ले मैं तो नुक्या सीगा कि आपा सारे पढ़ांगे रिजिस्टर नो तो पुछ लगदा कोश्चन ठीक है सो फ्रॉम दी इमेडियेट एकसेस स्टोरेज ता एहे डेटा नो स्टोर करन दे लिए जा मैमरी बफर रिजिस्टर सोडा मिट दा चलो ए बिट बगेरा नहीं शैद मेंनो नहीं लगदा पुछ जाओगा फिर हुंदा है मैमरी अड्रेस स्टोर कर दा हना ओल दी अड्रेस एक्विलेटर प्रोसेस रिजिस्टर है जा अक्विलेटर स्टोर इजे रिजिस्टर फॉर शॉर्ट टर्म इंट्रमीडियेट स्टोरेज ऑफ आर्थमैटिक एंड लॉजिक डेटा आप अपड़तने लियू आर्थमैटिक एंड लॉजिक युनिट इदे विच्छ इंटर्मीडियेट रिजेल्ट हों देने ओबाडा सारा कित्ते शूर शॉंद है एक्विलेटर दे बेच्विच श्टोर हुंद भाधा है इंस्ट्रेक्शिन इन्स्रें इन्स्टोर लॉट कर नौम काउंटर बहुत इंबाडेट है लासट दे बेचोशन आया था आशी ला की function है इस दा फिर आपने को लिए अंसर आ जुगा भी वोल्ड डेटा एंड रिजल्ट शेकंड कोश्चन है बिचो दी फॉलिंग इस नॉट एक क्रेक्ट एक्जाम्पल ऑफ प्रेटिंग सिस्टम इता बड़ा सोख है प्रेटिंग सिस्टम दी एक्जाम्पल केडी नहीं है MS Word यह था है नहीं वैसे न मैक ओएस एपल चुपन दा लाइनिक्स भी अप्रेटिंग सिस्टम है बिंडो एंटी भी अप्रेटिंग सिस्टम है सो यह अंसर होदा MS Word ठीक है यह अंसर यह अप्रेटिंग सिस्टम मैं पिछली यह वीडियोच भी 10 चुक है तुसी नोड कर ल 11 जान लिए ठीक है लाइनिक्स वन टू मैक इनना दा यहर भी जुरूर ज्याद रख लें पुछ लेंदा है ते की दे दवारा बनाईगी रिटन केडी लेंग्वेज दे विच्छ है ना इवी चीजा पुछी आने उसने फिर कुष मोवाइल अप्रेटिंग सिस्टम ने ज नामा पजाद कर लेने कई वर इलिमिनेशन दे वेचे है काम दिन देने अपनों अगला कोशन है गया है बेचावधी फॉलिंग इज एसेचे अल्गोरिथम ओफ स्क्योर हैश फंक्शन फैमिली देखो सब तो पहला आपा समझांगे के हैश की हुंदा है ता वो पुछ रह हेश एल्गोरिथम है deeply अपास समझ दें है एसी सींकां की हुंदि थी कोई भी प्लेन टेक्स्ट स्क्योरटी देली मंहलों मैं थी हेलो लिखता हां आ हेलो कोई भी плेनेंटेक्स्ट उन्हों अपाब ایک हैश फंक्शन लगा या एश हैश अलगोरिथम लगा के कोई नहों कु ये डिरेक्टली समझ नहीं हो दी तो इन्हों सी हैश बोल देयां ते ए अपनों कित्थे हल्प करदा स्पोज करो एक एलिस नाम दा बंद है ते दूज्जा बॉब है एलिस ने बॉब नों कोई मैसेज पे जना है ती कौ सब्सक्तारे हैं मैसेजज डिजास्ट बन जिए मैसेजज Перज़ ने लगाव लक्तिस टॉड़े स मैसेज डिजय केचिशने। कॉम्निकेशन मैसेज पे जा सिर्फ दो लाइना दा होता मैसेज डाइस्ट बन जुगा ताप इंटरनेट दे बेचे हे भी पेज दांगे मैसेज भी पेज दांगे क्योंकि के इन स्कूर कमनिकेशन नहीं किडा सیह दे कोई कुई कृप्टोग्राशी नहीं लारे दी इंक्रिपचन नहीं कार रहे हैंके इंक्रिपचन डिक्रिपचन तरह टाइम बड़ा लगदा है वससाना थंटि centigrade Spirit क cure110 नही चाहिए üzerine confidentiality की हमदा है कि साड़ा message कोई भी देख ले सानू कोई डिकत नी बाट साड़ा message बदलना नी चाहिएदा बदलना नी चाहिएदा था integrity security नी आपनू पता ना भी 10 में अपना services मन दिया पहली confidentiality लिखना लिख लो नाड मैं लास्ट शेयद करा जो क्या confidentiality, integrity and non-reputation non-reputation तिन अपजेक्टिव ने दिखो सके confidentiality दा मतलब साड़ा data कोई भी देख ना सके दूसरा साड़ा data कोई भी चेंज ना कर सके तीसरा जड़े user ने सानू message पेज जाओ काल नो मुकर ना जावे के मैं थनू पेज जानी यह बड़ी डिक्कत हो जो जे बेंक देवेचे वीचे उसी मुकर गे कि कासी बैंक नो नहीं किया भी भांज यह खाते च मिरी पाद व यह पाद हो तो बैंक दे ली तब़ी डिक्कत आगी का तसी पैसे पवाग एक कसी मुकर गे जिवे जवानी कलामी तो लोगों को मुक्र जान देने पर बैंक ता रकॉर्ड रखोगा ना कॉम्निकेशन देवेची तुसी के में मुक्र सागने हो सो ए तेनने अपने को ले मेन चीज जाने एथे अपनों कॉन्फिडेंशल्टी नहीं चाही दी साङनूं इंटिकरिटी चाही दीए वुसी चाहने हा के साध्य को ले मेसेज चेंज नहोगी ता फिर मैसेज नोची बिना डेटा नो उन्क्रिप्ट किती ते सिद्धा ही पेज ता दा मैसेज देजस्ट बना ले मैसेज डेजस्ट भी पेज़ता Receiver को ले Bob को ले Message भी आ गया ते Message Digest भी आ गया ओरिजिनल Message ते ओही Algorithm लाऊँगा जड़ा Hash Function, Sender ने लाया सी जड़ी के Alice ने लाया सी तो ओही ओह Algorithm लगा के Same चेक करदा है कर नमा Digest बन जनना है Calculated ते आज अधनों Received होया है फिर दोननों मलाऊंदा है जेकर है सेम है एदा मतलब साधा Data चेंज नहीं होया तो साधे कोले Integrity है गी या Data दी ते जेकर है दोननों नहीं मैच करदे तो एदा मतलब Data चेंज हो गया जेदे विच Message दे विच एक भी अखर आपा चेंज करदांगे दो सो पेज़ेज दे विच एक अखर भी चेंज करता है मालों पन्याह यार लिख्या सी उत्ते सी पांजलाग खबना था पन्याह यार सी पांजलाग खबना था एतनला मतलब Data चेंज हो गया न तो Hash value, Hash function दे आपा Message Digest दे रहो चेंज हो जोगा एक अलो Cypher Text दे फांग दे विच होना है तो इसनो सी बोल देने है Hashing तो इह Hashing दे बहुत सारे अल्गोरिथम ने इंटीग्रिटी नाम दी सर्विस है जड़ी है प्रवाइड करदा है Hashing तो इदे बहुत सारे अल्गोरिथम यूज कीते जान देने Message Digest दूजा वर्जन चौथा पंजमा ते छेमा एक SHA Square Hash Algorithm So SHA दे याँ टाइप देख दे आपाई Family दे विच पहला Originally सी कहाई SHA 0 फिर replace करता सी SHA 1 दे रह ले दा मतलब दोनों इंग्जिस्ट कर देने ते SHA 2 2 दे विच 224, 255, 384 दे 512 यह इन्ने length दी की यूज कर दे हैं चाब भी यूज कर दे हैं इन्ने bit दी हुंदी है 512 bit ठीक है विसे एक रफली जाद कर लो इननना कोई ज़्यादा जरूरी नहीं है SHA 3 दे भी जमें अपने कोड़े 224 की वड़ा 215, 384 दे 500 बरान देखो 255 दे 500 बरान ता बड़ा सोख है याद रहे जूग है ना 244 दे 300 चरा सी भी बड़ा सोख है याद रहे जूग है ना सो यह याद कर ले ने आप आप आनों तो सेंपल पुछे हो ने केंदा केड़े अल्गोरित्म फैमिली लों बलॉंग कर देने फिर यह दोनों ही कर देने जीरो ते बानवाण है चौत्ता कोशन है का बिच्चो दी फॉलिंग इस कॉमन स्क्योर्टी चैलेंज फेस्ट बाइधी कंपनी कांदा कंपनी याँ जिडिंगी परवाइड कर देया ने वो किड़े चैलेंज फेस्ट कर देया ने स्पेशलाइज टैलेंट शाट है यह तकल बिल्कुल अभी टैलेंट दी बहुत जाधा कमी है पॉपुलेशन अपने एक सो चाली पंटाली करोड नू क्रॉस कर गी वैसे एक सो एक की तानी टी करोड सी 2011 जानगान ना दे उन सार पेपर दे विचे पुछू गाता 2011 साब नहीं दसना है पां क्योंकि सेंस आया निया जी तो नू ज्यादा पता हो ना दूसी तैयरी कर रहे हो क्यों सो कहना सी तालेंट दी कमी है लिए फिष्क गेकर देसे संब्सक्राइब सेंसे कारा दो रिष्क हो fulfilled है कीदा रिस्क जादा है कि उसी प्रड़टी के में डिसाइड कर गए पहले नंबर नों रखेंगे दुझ्झे नों की देते ती जग्रूम की देते की एसी Employement नों पहले नंबर दे रखीए की Health नों रखीए क्या एजूकेशन नों रखीए के तीलोGO दोसी spoken Farm Vijay जो में rust पार आचे बहुत होंदेने स्केवटी थे ठीक है प्रिटाइजिंग रिसक में तो नो दासी जो क्यां भी उसनों डिटेक्ट करना के मोस्त स्वीर केड़ा है सो फिर यह ता तिन्नों ही ने जडे केड़ा इन चो बेल्यूपुट करनी है बाहर की लिखिया होए इन्पुट डेटा फ्रॉम एक्स्टेरनल वर्ल्ड एक्स्टेरनल वर्ल्ड वर्ल्ड सुरी मैं वर्लट बोलता एह एक्स्टेरनल वर्ल्ड है ठीक है गलत परेगा टि-e-r-n-e-l हुआ और अउग्स्टेरनल देटा दी कोडिंग कारके CPU नो देता जानता तो इथे डवाइस लग देना अपानु पता है पड़न दी लोडनी ओप्छना देखन दी लोडनी आउट्पुट डवाइस नहीं लगणगे मेमरी डवाइस भी नहीं लगणगे अउग्जिलरी डवाइस नहीं लगणगे तो इनपूट डवाइस लादांगे वह बारों एक्स्टेर्नल वर्ड तो की लोगा डेटा लोगा फिर उस तो बाच ओ डेटा दी कोडिंग होगी प्रपर फॉर्म ची जाओगा ना बाइंदरी वीडियोच करा चुक्या यह पारा मालो वहीन पेज जे लफ्ट ते लाइन करना है तक कन्ट्रोल ल हून दै जे राइट ते लाइन करना है फिर होंदा है CTRL plus E तो लेस्ट बढ़ा है ना क्यों दा काम भी सेम ही करदा CTRL Q करके देख लेओ वो भी लेफ्ट ते रेंज करदा उन्हें आंसर D देता बट आंसर है जड़ा A भी ठीक है दोन्नों ही ठीक ने क्लियर है तो ए थोड़ा या मैंनों लग गया भी गाल दियों बढ़ी ने उमाड़ी मुटी रहेगी उन्हें हो सदा जान के पाया हुए बंदे ने भी चलो देख देया कोई बंदा आला के हो कोई आ उन्हें नंबर सारे नों दे देने सी फिर रदधी हो गया न पर आ पानों क्लियर नी हो आज़ा हुए फाइनल आंसर की नी आई मिए इसी ठीक है तो एक दो कोईशन था है जान के चाहिए जान के घलच पान दा जढाई मानलों किसे बंदे नूं आउधा है विए अंसर दे बिच्ची है निजट अंसर है था ना तो यह स्ट्रेटी हुंद गाने कंपनी आनिया अगला कोशन है फास्ट रिकोगनाइजेबल शोशल मीडिया साइट पहली शोशल मीडिया साइट केड़ी सी वाज दी 6 डिग्री ए 6 डिग्री सी केड़ी उन्हें आपी द जैनुबर युनिसस तान में चल ते बंद हो वी शावड़ाम दो यार एक देविच थोड़ा चली चली है ठीका चार के साड़ा सो फिर यह अंसर है अगला कोशन हैगा विचोधी फॉलिंग कमांडे यूस्टू रीने में फाइल इन युनिक्स देखो बहुत बदिया कोश तुसी एक कमांड करके जानियाने शटके नहीं जानिया टाइप नाल नाल लिख लेओ तब पेपर देविच पुछ भी लेवे तक तु ए जिनिया में कमांड कराते हैं न चो बाद नहीं आओगा ये इदे नाल दा कोशन आया हो इत्तों ही आओगा तो अपा देख देख द जी जुआ ही हुंदा ग्राफिकल यूजर इंटरफेस लिए हुंदा कमांड लाइन इंटरफेस जे में असी मोबाइल फोन ने अजिकल टाच फोन ने उदे बच असी कोश भी लिख देनी असी टाच करके सारा काम करी ने चैटिक दे लिए जलो लिख दे इमन दो बखरी ग लोने या अना इस लैप्टॉप दे विचे कंप्यूटर दे विचे ओंदा जी यूई मोड यह थे सारा काम लेके कर दें कमांड लाइन जी में डॉस दे विचे कर दें यह अपा पंजाबी जुनिवेस्टी दिगा लेकर यह उत्थे जिटा गिजा यामिनीशन ब्रांच य लाइनिक्स दिगाने लेस है फाइलानों लिस्ट करने लीजिए मैं आपको फोल्डर खोल लेने यह पादा फोल्डर क्लिक करके खोल ल्या बट तुछ लाइनिक्स दे विचे प्रेस करोंगे लस उन्हें सारे यहां फाइला शोग कर देंगा इस और लिस्ट यूर फाइल ते जे फिर आपा काल करेगे मूब कमांड है MB file 1 ते file 2 मूब ए file और given a different name और move into a different directory जा file name दूजी file नूँ चाक के file लिए file चले है जोगा मालो मेरे को ले file पई है F2 मैं दा दूज्या नाम देना चाओ ना F1 ता मैं कर दूगा MB F1 ता हुण M2 एज़ड़ी ओखातम हो जोगी नमी file बन जोगी F1 फिर मैं F1 नूँ नाम देना चाओ ना कुलदीब कुलदीब मैं नाम देना ता मैं कर दूगा MB F1 कुलदीब F1 खातम हो जोगी नमी file कुलदीब बन जोगी ता रीनेम नहीं कर रहे को भी पादे ना यह अपानु आहा यह भी कमांड नीन दी ता मूब कमांड आंसर ता C अपना कुछ और देख लेने हाँ अगला सीगे CP कॉपी करना F2 फाइल ता डेटा F1 चे कॉपी करना उधली कॉपी कॉपी देली CD कमांड ते RM देली फाइल नू रोमूव करना या डेलीट करना ते खोबड़ा सा ऊख़ का माहना ते WC देली वर्ड काउंट एक फाइल देविच किन्न या लाइना ने किन्ने वर्ड ने ते किन्ने गैकरेक्टर ने वद देली CD कमांड ला मांगि आपा डेवली उसी देखो वर्ड काउंट बड़ा काउंट का महाना उंहीं ओखा लगी अंदा पन सेर आ गया mkdir डेरेक्टरी बनो नहीं जी में आपड़ फोल्डर नहीं बनो देखोई मालो एक फोल्डर बना ले आपड़ा बाइंडरी उदे बिच्चा आपकोश भी होर लिखता भी ए ए फोल्डर बनो नहीं जा डेरेक्टरी बोल दने आपड़ा लाइनिक्स दे विच्टा उदेली है mkdir डेरेक्टरी नेम mk दा मतलब है mkdir डेरेक्टरी डेरेक्टरी दने बड़ा सखा काम है ते cd डेरेक्टरी दा मतलब है change directory पाथ भी कर रहा है चेंजी करना ठीक है pwd है print working directory जीड़ा करंटली केड़ी डेरेक्टरी जी तुसी काम कर रहे हो तो pwd print working directory फिर है who who हुंद है tell you who is lockdown मालो थोड़ा laptop एं computer है जी में अज़िकल आपका कह देगे single user computer ते multi user single user दा मतलब है एक computer देए एक को user login कर सकता है मतलब छोटा ए उदा नाम है ते एक computer हो रहा है जीदा बी या हो देए बहुत सारे user login कर सकता है b c d e f ते तुसी admin हो ए तुसी हो admin तुसी चेक करना है भी आज होनों मेरे इतना किनने computer जुड़े हो यह ने ठीक है तो तुसी लिखोंगे who तुसी कमांड टाइप कर दोंगे who m i तो अपना नाम दास दूगा password पासवर्ड चेंज करना p a s w d देखो पड़ा सखा कम है डेट पदेखनी है शो कर दना डेट कमांड देना आला केल कलेंडर शो कर दना c l कर द गया पाहना सखा कम हना सुफिर यह दा अंसर है c अगला कोशन है बिच्चो दी falling is an input device के अंदा हेट लिख्यां चो किड़ा input device है इन्पुंट प्लाटर रिकावटूट डवाइस है यह अंसर निया है पो रेधेक्टर भी ऑל भाइस हैै ट्रेकव प्लाप्र अपानूंठ दाई है jya प्रिंटर देब ड़े प्लॉट रहा जाद रखना है ठीक है अगला कोशन आ गया जी इन एमेस एक्सल 2021 जूम कैन वी फाउंड अंडर बिच टैव देखो बड़ा सॉख्खा काम है ता मैं तो नूँ दस्या भी टैव ता शटन गहीं नहीं है आपको केड़ी टैव देविच की है इता चंगी तरह कर इने के qwerty वाई कीबोर्ड विच ओधी फालेंग इज क्रेक्ट केंदा आलफ़ अपना आपको कीबोर्ड गड़ लेने एक qwerty नूँ qwerty क्यों कहें नहीं देखो पहली लाइन है qwerty उस्त दक लेकर ना ता है नू qwerty वाई कीबोर्ड बोलदा ठीक है वो पोच्छर है आइन कंटेनिंग अलफ़ावेट टी अलफ़ावेट टी यह थे होंदा है यह कहना है थे थलडी लाइन चे बिलोव वाली चे तर नहीं हो तर नाल दया पहला गाल्त हो पुच्छा कियोंने क्रेक्ट मैं बारी बरी दस रहां भी ए चीज ते जे पेपर आफ लाइन होया पह आनू पते नहीं लगया क्रेक्ट पुच्छ है कें और पुच्छ है सो सली मिस्टेक को टाओं यह आपकरनी नीडिक है तो नो शर्कल कर लो जिर भर पाप्छन पहली पढ़ रहे है लास्ट पुच्छा था एदा मतलब यह करेक्ट हैगा के नहीं है नहीं है ता अश्र नही करना डी एदे बिलोव एभी नहीं है गा तो एदे चा गया तो उन्हें पुच्छे भी किड़ा क्रेक्ट है गा तो फिर एदा अंसर ए या क्लियर अगला कोश्चन है गा इन एमेस बड़ दो है रुनी बिच्चो दी फॉलिंग पियर्स ओफ शॉर्टकट की फंक्शन इस क्रेक्ट कंट्रोल ओपन स्क्वेर ब्रेक्ट एंदा क्लोज स्क्वेर ब्रेक्ट की कहना है इदे ना फॉंट इनक्रीज हुंद है ते दिना ड काउट दिता होयां डिक्रीज हुंद है दे ना ओपन वाले दे ना डिक्रीज आह अप पन वाले न की कहरें इनक्रीज गय.. जाता है इनक्रीज करनदे लिक कोन्ट्रोल प्लस open bracket ए एक होर शॉर्डri sû कौट कोन्ट ए है चंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस लુट्रस अज्ट ठीक है अगला कोशन हैगा बात इस दी फॉल फॉर्म ओफ एल एस एलस इंग त्रीदी प्रिंटिंग देख जू दिया की दी है अटल जोजना देदी कई जड़े बदिया सरकारी स्कूल ने होथे 3D प्रिंटर हेगे ने वैसे दा बहुत कॉस्ली ने प्रोसेस देट क्रेट से फिजीकल अब्जेक्ट अपा क्रेट कर सका दिया फ्रॉम डिजिटल डिजाइन पहले ओधा लैप्टॉप देविचे कंप्यूटर देविचे डिजाइन बना मांगे फिरू लाद आंगे प्रिंटिंग देली दा प्रोसेस बर्क्स बाई लेंग डाउन थिन लेयर ओफ मटीरियल इन दी फॉर्म अफ लिकुड और प्लास्टिक मैटल और सीमेंट एंड देन फ्यूजिंग दी लेयर टुगैदर तक के दा आ देखो पहले दा डिजाइन बना लांगे एक दूजे दे उपर एडिटिव है लेयर पाई यह पाई यह फिर फ्यूज होई दा मतलब के जम्मी यह इंद इस तरह करके साथा अब्जक्ट बांजाना क्लियर अगल सो बड़ा बदिया लगना मैं देख्या हो है 3D प्रिंटर चालता बड़ा नियारा जाओना अब आक ही होई एंदा है सो fdm इदे विच एलपी है डिजिटल लाइट प्रोसेस एम जेफ है मल्टी जेट फ्यूजन पॉली जेट डी एम एलस डी एम एलस डी एम एलस डिरेक्ट मेटल लेजर सिंट्रिंग ठीक है फिर हैगा ईवी एम लेक्ट्रॉन बीम मेल्टिंग इनन दिए अब्रिविश न पढ़ लिए पु सिलेक्टिव लेजर सिंट्रिंग सिलेक्टिव एदे ची एकची सिलेक्टिव है देखलो पहली नहीं हो यह जिकला एक किशवद जाद है अपनों सिलेक्टिव है ना सो डी अंसर है अगला कुशन आ गया जी बिच्च ओफ दी फॉलिंग स्टेटमेंट्स इद करेक्ट ब्लॉग दे रिगार्डिंग स्टेटमेंट एक टाइप ओफ इंटरनेट वाइबसाइट बिल्कुल ठीक है ब्लॉग एक इंटरनेट वाइबसाइट पर गहीं हुंदा है बट एदे बिच जीड़ा डेटा हुंदा और रिवर्स क्रोनिकल ओटर दे विच हुंदा गल कर द आप इंटरनेट दी वाइबसाइट भी है केंदा ब्लॉग इस नॉर्मली ये वान बे कॉम्निकेशन है केंदा इनू डार कर लेने है भी वान बे कॉम्निकेशन है बेर दा यूजर गेव इस आइडिया और कमेंट ऑन देट ब्लॉग यूजर अपनी फेस्बुक जा यूजर विच्टाग्राम दा लेंक देता हो या तुसी योध्य जाके सब्सक्राइब कर सकते हो अना फॉलो कर सकते हो तो कोश्वी मेंनों पुछना है तुछ सखने हो अगर तो नोट चाहिए ने इस दे ता आपा कोशना देनोड वी मिल जाने ये वाले जी तुसी प्रें कॉप्प्यूटर के अपन हिस्ट्री ऑपी आउडियो करने के रिवाइज किती हुई एक अपन के आपण काम कर देया चैज में करें तो समय आपन व स्पीड बदा खेकर रेकॉडिंग सुन सकते हैं चीज़ां शेती जाद रहा है जाने समा यूटिलाइज कर सकते हैं यह तो बना थो नुभी में ट्रेक दास दना कुछ चीज़ां थोड़िगां एमेनिया होड़ियां जड़ियां पनुपढ़नियां उख्यां लग दिया ने तो उधी तुसी एक सीक्वेंस दे विच आउडि बहुत बदिया तरीक है मैं अपलाई किता है मैंनों बदिया लग गया चीज़ां सुख्यां तरीक के न याद हो जाने ठीक है सो फर तीज़ा ऑप्शन है जड़ा ठीक नहीं है गल्त है क्योंकि वान वे नहीं है का टूबे है दोनों साइड दे कॉम्पनिकेशन हो सकता है यह उन्हें आंसर गलत देता होया है पहला पाश समझ लेने ब्लॉग की दढ़ा आंसर दिखा देया आंसर उड़े बी दिता है बट बी बंदा नहीं है क्योंकि वान और टू है बिच है नहीं तो फर यह पेपर होया नहीं था पनुपता लागे जाना भी नंबर सार रहें ब्लॉग दा तुसी फोटो विचनिया स्क्रीन शॉट लेना स्क्रीन शॉट ले लिए लिखना लिख सकते हो ब्लॉग केंदा है यह पर्सनल और कॉर्पोरेट वैब साइट इन दी फॉर्म आफ ऑनलाइन जैर्नल तेह प्रिया लाब ने बना ऐसी बाद गूगल ने लेले एसी दो जारतें चे ए ब्लॉग दे वेब साइट बिर दा कॉंटेंट इस प्रेजेंटर इन रिवर्स क्रोणो लोजीकल ओडर इदा की मतलब होन दैं बहुत इंबोर्टेंट लाइन है पुछी गई है कंटेंट के ना है थे रिवर्स क्रोणो लोजीकल ओडर दे विच निवर कोंटेंट अपियर, फास्ट नमा कंटेंट पहले गा देवेचा होंदा है, फिर दोना चे फरक की है, ब्लॉग के अपडेट होंदा है, रेगुलर बेसिस थे, वैबसाइट है जड़ी, हाणा, वैबसाइट, not updated frequently, वैबसाइट फ्रीकॉंटली अपडेट नहीं है, यह However, not all वैबसाइट can be called blogs, पंजाब भी उनिवरस्टी वैबसाइट है, थोड़ा बहुत चेंजिस कर देने, आहिता नहीं है के बढ़िगां पोस्ट ना पाई यह पोस्ट ना देने, पोस्ट ना दे लिए उननने पेज बनाया फेस्बुक थे, पंजाब भी उनिवरस्टी, वो ब्लॉग है, जेरी मेन वैबसाइट है, वो ब्लॉग नहीं हो सकता है कदेवी, ठीक है, तो फिर आंसर में दा सी चुक्या, अगला कोशन है, OCR A is a standard type font of OCR, but does the letter A stands for, OCR A, पहली कलता OCR A, जड़ा एक इन्पुट डवाइस है, पाई जाद रखना है, इन्पुट डवाइस, तो OCR दी अब्रिविशन पुछलना अपाण, ओप्टिकल, क्रेक्टर, रिकोगनीशन, क्लिर, एक ता यह याद रखना है, हुण अपा देख देया, OCR A है की, OCR A, OCR है की, OCR एक जमें अपने कोले स्कैनर होंदा है, अपा कैसे भी चीजनों स्कैन क करने लिए अपा कोई बुक लेलेने हैं, एक पेज लेलेने हों स्कैन करके फोटो मन जानी, तो तो स्कैनर काम कर दा है, बट जेकर सी उन्हों चेंज करना है, डेटानों उसी स्कैन करके उदेचन नाम बगेरा दी एडिशन करनी है, तो फिर आसी OCR देना ख्रेक्टर बाइ अच्छ एडिट नहीं कर सा देख एडिट दी टेक्स्ट एडिट मतलब कुछ चेंज नहीं कर सा दिए फोटो बनूंगी करके देख ले तो ओसी एरे है इमेरिकन है इजाद रखनी है अगला पाँ ओसी एरे इस फॉन्ट क्रेटेड इन नाइंटिन सिक्ष्टी एट डिजाइ इकोवलेंट टू फ्लॉप्स पहला था फ्लॉप्स दी अब्रीबेशन पुच्छ सागता है मैं दसी भी हुए सोपर कंप्यूटर दी स्पीड हुन दिया है फ्लॉप्स हुन्दा है फ्लोटिंग पॉइंट प्रेशंद पर सेकंड्स पर सेकंड्स एक ता एब्रीबेशन पुच्छा सकता है फ्लॉप्स है फ्लोटिंग प्रेशंद पर् सेकंडे निया पर आधर रखनी है गाला दुजी एप पुच्छ सक्छान है भी स्पीड ओफ स्पीड अफस पर कंप्यूटर ठीक है ? सोपर कंप्प्यूटर दी स्पीड का देच मैजर कर देँ आपा त उस तो फ्लॉप्स दे। पिछ मैजर कर दे आप ? इहे अगे kiloflops हो सक्दिये megaflops हो सक्दिये ते gigaflops हो सक्दिये teraflops हो सक्दिये petaflops हो सक्दिये एक हीन सारे memory दे, units ने विशे न विच्छो कि दे equivalent है मैंनों नाली question जाद आ गया तुसी मेंनों comment करके दसे हो Who is father of computer? ठीक है, यह भी important है आई थिंक के तोनों पता ही होगा पहला option है Alan Turing दूसरा option है Steve Jobs तीसरा option है Henry Edward Robert Henry Edward Robert तीच उत्था option हैगा अपने को ले चार्लस बैबेस यह दूसरी कमेंट करके दस्यों clear है so screenshot लेना screenshot लेना यादी होगा who is father of computer Alan Turing, Steve Jobs, Henry Edward Robert तीच चार्लस बैबेस तीच अपने अगली वीडियो दस्यों कमेंट करके दस्यों नहीं थिक है so अपने डिस्कस कर रहे सीगे एहे बड़ा पैटा फ्लॉप की दे बड़ाबर एककुलेंट है ता आपा देख देया आपानू पता है भी बन के भी इन्हों आपा एक हियार चौबी वाइट भी लिखते ने है I think सार नूपता होना ता जिड़ा एक हियार चौबी होना है यहे बड़ा 2 भी लिख सकते, यह जिट रहे करके कहिए दो बड़ाबर एचार दे याना बड़ाबर 3 भाबर 8 ग्लमें 2 innovation हे भी अंकर पॉल्ब़ भी आपनावांब दास भी लिख सकते यहे अप्पन हो पता है भी एक हजार चौबी नियर वाउट होंदा है थाउजन्ड दे क्यों क्योंकि क्यालकुलेशन करने या सौखियां हो जाने याने मेमरी दे कंप्यूटर दे विच डेटा स्टोर होंदा है अपके डिजिटल फार्म दे विच डिजिटल दे विच दो दी पावर चल दी है सारी ठीक एक हजार चौबी की दे पर अब रहुंदा है दो हजार दी पावर दास दे ते हजार नू की लेख सकते हैं आप दास दी पावर तेन दे इस स्टेंडर्ड रजल्ट है इनू याद रख्यो मेमरी के निवर्जन आगया उत्थे भी एक काम दे हुगा ताहुन आप इदर ले दो दिए लेन आके वान के वी इन वह पर लेखेंगे दो दी पावर दास ते बान धिए बदा बरहुंदा दो दी पावर बीए एक करके देखा धरना नहीं तोनों पता लाग जू देखो बानने मीं की दे प्र बरहुंदा है कि 10020 के बीडिक एक है हयार चौबी पई स्थे दो दी पावर दास गुणा एक यार चोबी अगलेनू दो दी पावर दास बाइट दर बाइट लागया नाला जदू बिचकार गुणा दी निशानी होवे ता पावर ना जुड़ जानी है ने बढ़न जुगा दो दी पावर बी बाइटस आप्ड डिरेक्ट लिखता तो इसी कर सक दें और जी भी शिद्ध्ध ही लिखांगे उना पा दो दी पावर थी बाइटस बाइटस बण पेटावाइट दो दी पावर पंजा बाइट्स clear हुई गल so so dhp देखे भी 1 petabyte है जिड़ा 2 d power 50 byte दे बराबर आ गये है ना एथे अपन आरी लेखले न हैनू आप 10 d power 30 लेखलांगे क्यों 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 आप इथे किते लिखित यह ना 104 की दे बराबर है 1000 दे 2 d power 10 है 10 दी पावर तैन दे छौन इसे तू लगदेया आपंचाल देश्या है टू दी पावर बी सिदे बराबर हुगा जपतो दोडी पावर दास दी पावर दो आजाता है गुणा है गुणा होजू 10 डोऑ सौ नहीं है वैसे जिसे अपा लायोगे तैन दी पावर दो अस दी आपे ता यह तेन दोनी 6 हो जांदा हुंदा है उप्पर मल्टिपल ही हो जांदा है सो दासदी पावर बी के में बनुगा जे दासनु दो दी पावर दासनु दो ना गुणा करदांगे ता यह बन गया तेन कीतता है, दो दी पावर, दास नू, ती बनो होना, तेन अक पावर कारती है, दास दी पावर कारती है, ती अती, ती, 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 पंजाब नो होना, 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 ती, पंजाब नो होना तो दूजे पास से भी दास दी पावर तेनने है जडी उदी पावर भी 5 पाँज ये 15 ता 10 पावर 15 ठीक है तो 15 बाड़ा बन गया ना एक पैटाबाइट की दे ब्राबर बन गया हो सगता है मैं लगता हुआ हुआ थोड़ा जी कन्फिूजन होगी हुआ को कि बाण गाँ ची रहे होंगे तुसी है ना फिसनों बड़े सब्खा समझा जुगा सो फिर दा सी अंसर है केंटा ना काम देखो computer दा भी मैं थी बन गया ना तो अगला question है इन MS Excel दो यह नहीं बिच शॉटकट की यह यूज तू फॉर्मेट फॉर्मेट इन दी फॉर्मेट सेल डायलोग केंदा फॉर्मेट सेल एक्सल देविच पुछ रहे है केंदा फॉर्मेट के में कर सकते है तो दा अंसर है का कंट्रोल शिफ्ट एफ तुसी दब के देखें कंट्रोल शिफ्ट एफ करोंगे ए फॉर्मेट सेल आ जुगा जिदे बच फॉर्मेट बगएरा आलाइनमेंट बगएरा बॉर्डर फिल सारा कुछ चेंज कर सा देओ तो इस चीज़ नूँ फॉर्मेट करना बोल देने ए ए आफ परटेक्स एडेच भी पैंंहार का पईदेच भी है कंजोरी पड़ते नी बस आहां मिल गया चा का सँ यह नहीं करना पा गल्त कहा नहीं करने एंसर हैं हाइपडर आप लैंगेच इज्यां चार्लस एफ गोल्ड फेर्व एनू कहा जानदा है फादर ओफ स्क्रिप्टिंग लेंग्विज भी कहा जानदा है यह दा भी जाद रखना फादर ओफ स्क्रिप्टिंग लेंग्विज नहीं जाए फादर ओफ मार्कप लेंग्विज जा स्क्रिप्टिंग लेंग्विज जा सेमल एच्टी एमल तो पहला है आइस अध्य लेख्याब है को इस देख लेंट्र फादर भी अपप लेख लेने ने जमें सी लेंग्विज उनसे बत तर्चबनी फादर डैनिस रिच्चे है SGML दा पड़ी लिया चार्लस गॉल्ड, सहर्व ते HTML दा फादर है टिम बर्नर ली, बस में तेन इंपोर्टेंट है ही ने, C++ करना कर ले बजारने स्टॉर स्टप, क्लियर अगला कोशन है गा फुल फॉर्म ओफ APN in context of mobile device, देखो mobile device दे विच APN की हुँदा है, access point name access point name की हुँदा है, gateway हुँदा है that acts between GSM, GPRS 3G ते 4G ते public internet दे विच जिडा अप interface act कर दे, GPRS हुँदा है journal packet radio services GSM and global यह मैंनो याद नहीं, दुसी चेक कर ले, Google कर ले, GPSR हुँदा है global packet radio services, clear? so APN दी ता पनो पता ही है access point name याद रहे जुगी है अगला question है, in MS powerpoint 2019 which shortcut key is used to spell check spell check दे लिए किड़ी key यूज़ कर दे आपा तो spell check दे लिए F7 आपा यूज़ कर दे, spell check तुसी जाके देख लिए, presentation दे बिचे tools दे जाए, tools दे जिनों आपा जाओंगे, spelling तो उथी F7, F7 कर सक दे आपा, ठीक है? इस तो बिणा function keys, मैं सारे याँ देते का हूँगी, याने तुसी पढ़ सकते हूँ, function keys बहुत important रही ना, चो question पुछे गए ने, सारे याँ shift दे बिचो भी पुछे गए ने, ये पुछ भी सकता है, चाहे paper अउखावे, चाहे सौखावे, ये हे, दोना चीया होगी, ये अ open search feature, ते find feature है ना, उसो ये सारे देख लोग सी, F4 है, alt F4 बहुत बढ़ी पुछे गए, कि बिंडो नो close करना ही परता है, एंदा, F5 बहुत बढ़ी पुछे गए, अहाँ जड़ा question सी का, paper सी का ना, supervisor अंगर बढ़ी था, ये दे बिच भी पुछे गए, कहना start तो, शुरू करना है, slide show, तक किड़ा function बढ़ता है, F5 बढ़ता है, ठीक है, control F5 की दे लिए, अभी तुसी पढ़ लेओ, ते F6 का दे लिए, भी देख लेओ, F7 अप पढ़ी लिए, अभी spelling दे लिए, F8, F9, F10, कहोंगे कि नहीं है, कहाँ बास सी नहीं है, बास से 12 तक किने, कही इस नोड करेक्ट, कहना है, एठ लिखियां, स्टेटमेंट जो नोड करेक्ट है, आथा पाईं कम करना है, नोड करेक्ट थे अपा, लगा लेना है, किड़ी करेक्ट नहीं है, हाइच स्पीड कंब्यूटर नेटवर्किंग डवेल्प दिरिउरिं फोर्थ जेनरेशन, कहना dow जेवलेजंव यहंड्वकेर्टि आपड़ी जे पोई है उर्ध कावर्थे याव यूरिव टीज यूर्य कि दौनों प्रेशन लटेट home झेस्ट लबरेज्बरेश्ट कोमें इस निव cleaning in लार्ज रेंडम एक्सेस हैं टाइमि IO मैंग станब्ध है सब्सक्राइब कर चौथी VLSI वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन माइक्रोप्सेशर पांजमी दे विच्च यू एल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन ते आर्टिफिशल इंटेलिजेंस दा कॉंसेप्ट तब दूजी जनरेशन दे विच्च इमें बैच सिस्टम इंपॉर्टेंट है इस सारी यह मैं बैसे दास चुक यह ओल लेडी तरह दे चौपा दोई चीज़ां पढ़नी है नहीं आहां कि फोर्थ जनरेशन दे विच्च फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर कंप्यूटर सदी सैम अगनेटिक कोर मेमरीज होन सेमी कंडक्टर केडिया हों दिगाने मगनेटिक कोर केडिया उन्दे उत्थ निया पाजान दे बढ़ा डीप दे विच्च हो जुगा फिर वीडियो लंबी हो जन्दी है फिर थूनु आया लगता है भी और पता नी की कुछ करा आता हाना सो हो भी बहुत कुछ कर नडापाओ करांगे जो इन दी लोडनी सो एकल ठीक है फिर फिर हाइस्पीड कंप्यूटर नेटवर्किंग डिवेल्प डियूरिंग फोर्थ जन्रेशन ये भी ठीक है कि हाइस्पीड जड़ा पुछ रहा सी वो चौथी जन्रेशन दे विची डिवेल करना तुसी आप दी टार्गेट मार्किट दा अकसेस नो इंक्रीज करना देली बिल्कुल ठीक है कैसी आप दी टार्गेट मार्किटिंग बदा उना है ता आजगल एड बढ़ियाँ चल दिंगा ने हरेक बन्दा यूट्यूब ते फेस्बूक ते इंस्टाग्राम ते बन दोर टू निउए मार्केट नीचे मार्केट सु नीचे मार्केट की शोइ हुँ नामातर बाद जाख बहुत है कि वह त depths बदी मार्केट रहोगों वो नीच मार्केट दा वी शोशल मीडिया ते थोड़ा ब्रैंड बन जुगा जिमें अजिकल बंदे कोई इककम कर रहे हो ही ओधा फेमस हो जान्दा जिमें साधुराम दे कोल्चे हाना इत्थी पटे आले होने कोई कल्ले कोल्चे चलाए ने मनने चल गया ना वैसे फास्ट अगला है मूब प्रोस्पेक्ट्स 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 is an e-governance term that describes the different stages in the wire journey leading up to purchases. तब पुर्चेज करन्दे विच्चे wire दिया स्टेज के डियाने कदे ता wire दा मन बढ़े हुंदा भी मैं चीज खरीद ला कदे कोश लगदा है कदे अपप हैड़फोन खरीद दने हुंदे बहुत सरी वैबसेटां दे रिसर्च कर दे तो ओब अनिया स्टेजज नू कनवर्जन फरनल बोल दे ता यह भी कर दे है मूव प्रोस्पेक्ट असी आवदा फ्यूचर प्लैन उथे मूव कर दे हैं कि असी कनवर्जन फरनल दे थुरू बंदिया नुआ साथे को लिए आके समान खरीज लेड़ तो मेरा टारगेट की है के स्ट्रेटजी कली में सोचल मीडिया नू यूज कर रहे है थीक है फिर है यह आपर पुछ की रहे तिन चीज़ां उचले मैं थोड़ी जी प्रॉलमा की सी सो यह आप देख लिए थे डी अंसर है सारी ठीक ने अगला कोशन है गाया इन एमेस पावर पॉइंट दो है और उन्नी विच्चो दी फॉलिंग पियर्ज ओफ शॉर्टकट की फंक्शन इस क्रेक्ट के नहें इठ लिखियां चो किड़ी शॉर्टकट की क्रेक्ट है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस क्लोज स्क्वेर ब्रेकेट सेंड अबजेक्ट तू फॉंट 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 अना सी थे फॉंट नहींगा सेंड अबजेक्ट तू फॉंट कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ओपन स्क्वेर ब्रेकेट सेंड अबजेक्ट तू बैक के ना की ह के फ्रंट ते बैक करने दाइक अपडेख लेनिया कंट्रोल शिफ्ट पिभाईंदरी निख्या हो है मैं लगा ने लिगा एक लिएक यह अब्यां प्रेकट और कि उपन ब्रेकिट पिछे चला गया जिए बनाट स्क्कुर्ब्रेक्ट दिवें ता फ्रांट यागए तक open देनल बैक जो था यागए जी control shift open दिवें तो है जा रहे है बल्कुल ठीक हगहला तर अग्ले इससे ओपनने में आज दुबार करके दिखाएं उन्हों सलेक्ट किता चोरल गौन निसे ब्लानि देलकर दोनने ठीक नहीं कि अगला कोशन है गा बिच्च वोधी फॉलिंग की बोलना लागया बिच्च वोधी फॉलिंग इजे सर्विस फैसिलिटेटेड बाइ एच पॉइंट 303 प्रोटोकॉल इन्हें वियो एपी वियो एपी प्रोटोकॉल है पला तेदी अब्रिवेशन बहुत इंबोर्डेंट है पुछ सख़़ाए पनो वाईस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल यह बहुत अंब्डरण है पुछी जासा दिया वियो एपी है वाईस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल ते दे चो बहुत कोशन पुछेगे ने नमा टॉपिक नहीं है जदों अपने कोड़ों इन्ने कोशन पुछ ले कोई भी थियोरी कराई है उन्हों तुसी लेख लेओ ठीक है तो केंदा एच पॉइंट तनसो ते प्रोटोकॉल वारे पुछ रहे है की केंदा इदे बिच आई-पी टेलिफोन ही है वीडियो टेलिफोन ही है साइमल्टेनियसली आडियो एंड वीडियो डेटा कॉम्निकेशन वैसे जी अपा गाल करिये ना वीडियो आई-पी दे विच आपकला कॉल भी कर से इंटरनेट दे ये ना वाइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल आपकली वर्टसेप दे ओडियो कॉल भी लगासा देया वीडियो कॉल भी लगासा देया ते वीडियो दे पीच दो ने चीज जही हुन जाने ओडियो डेटा सेमिल्टेनियसली आंसर था बंदे एक पर ही समझ लेने आपा एच पॉइंट तेने सो तेजी दा स्क्रीन शॉट ले ले लेओ पहले ले ले लो चलो पाँ मैं वाज दी फर्स्ट ब्यू आइप स्टेंडर्ड अडॉप्टेड दी इंटरनेट इंजिनेरिंग टास्क पोस्क टास्क फोर्स औरी एदी भी अब्रीविशन अपन पोच्छ टू एनी पैकेट नेट पर के भी ठीक है तरनसो तेज़ूट स्पैसिफिकेशन दैट कंट्रोल दी ट्रांस्मिशन ओव वाइस वीडियो और यो सारे चिज्जां भी नहीं जारा है आग केडियां केडियां सर्विशिस फैसिलेट कर दा ओही चिज्जां कर दा तो फिर अंसर है ठीक है अगला कोशन आ गया इसी दिन आल दई है कि ने बिच्चों दी फॉलिंग स्टेटमेंट्स इज करेक्ट इज नहीं आ रहा हुगा फर इथ दे जा रहा हुगा इज आर इज आर स्लैश पा क्या हुगा क्यों कि एक तो ज्यादा हो सकते हैं ना इथे भी एस पेटरगेंट्स इसक रहा हुगा स्टेटमेंट्स इस क्रेक्टर रगार्डिंग इज बियू आइपी गडिंग स्टेटमेंट्स ठीक ने देखो पहला है विज पेवाइपी कें रान ओन एनी फाइब सी एस साइज पिता की साइकल होंदा आपने को ले साइकल दा केरियर नहीं बोल देज़ा चैनों केरी करके लेके जानदा है उमें ही CSI है केरियर सर्विसेस इंफरस्ट्रक्चर केरियर सर्विसेस इंफरस्ट्रक्चर तहे बीओ आईपी दे 5 CSI ने, 5 केरियर ने झेड़े सिगनल नğू एक थाउन तो दूजी थाउन ते लेके जानदे है वेल कौल ठीक है सारे है वेल कॉल ठीक है यह सारे साइकल एकको ज़ेए लागा उसारान कोई दासे यार्दा कोई लखर पीधा साइकल भी पूंज लख साइकल भी पहले है सारे आंदग नहीं हैगा ना कंफ़र्ट जोन सारह ने विचे लगला के फीचर है तो हमें बीओ पीदी कॉलिटी सा रहां थे सेम नहीं होगी पहला था ठीक है दूजर जड़ा नहीं ठीक है फिर उनली बानने दा अंसर डी है पर आप देख लाने है पांज बीओ आईपी के डेकड़े हम देने आ देखो पांज तरीके ने डेटा नू नेटवर्क देवेचे शेर करने पहला जिमें हैगा पहला हैगा पाबलिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क स्विच दैए पाबलिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क दूसरा है गाए डिजिटल सर्विस डेडिकेटड है फिर है गा तीसरा ऑप्टीकल केरियर ते चोथा है का हाई फ्रिक्वेंसी को एक्सियल यूज कर दें आपने डेटा दिली फिर आगा स्विच टेलीफोन नेटवर्क के कदमाया थारांसो नासी देविच डिजिटल सब्सक्राइब सर्विसेस थारांसो चौण देविच लेटेस्ट वायरलेस चारल जिन्हों अपाँ स्विच्ट क्या सी क्लियर बसीदा इनने याद रख लिए थोड़ टेटा कोशन है आंसर जाद रख लेओ जाद रख लेओ या दो गल्ला जाद रख लेओ ठीक है अगला कोशन हैगा बेचो दी फॉलिंग स्टेटमेंट इस क्रेक्ट रिगार्डिंग ISDN डेटा ट्रांस्मीशन सर्विसेस इस डिन हुंदा है चलोगे पढ़ांगे दा साउंड इस फ्री केंदा ह ते डाजनाट र्कॉर्डम तब पहला हजे चीज़ां का अपानु सामझे नहीं है पहला बेस बनोने हैं टाइपस ऑफ इंटरनेट कनेक्शन इंटरनेट कनेक्शन या टाइप हों दिया ने आपकर इंटरनेट लबहुने आ बहुत तरीक्शन ने अलगला कोई किस तरीके अपानु जादा जानकारी नहीं है बाट उदेचे सब्तों पहला आया सी डाइल अप कनेक्शन डाइल आप जे में आप फोन डाइल कर दे सी हों में चला दा सी दूसरा है ISDN इंटीग्रेटर सर्वेस डिजिटल नेटवर्क क्लियर ISDN दी अब्रीवेशन पोच सक्दा फि इंप्सर्वेस डाइल अप मौडम जा डाइल अप कनेक्शन 畅शा के की वक्राइब हों में रहां दे उसे टेलीवूं's पार दे विच ul कम्प्यूटर जोडिघ्ड हे मिनन तो जन्हों सी डायल कर दे सी उदो सब्सक्राइब चाल दा सी दोना चीज जाने बिच्छो जाता टेलीफोन ते कल कर सकते सी जा डायल अप दवारा इंटरेट चला सकते सी ता यह डायल अप मौडम बोल दे सी कि डायल करके जाना पेंदा सी ठीक है तो कम मौख्छा सी जो डेटा जा रहे है उदो बॉइस नहीं जा सकती जो बॉइस जा रहे है तो बड़ी बड़ी डिक्कत सी फिर उस्तो बाद आ गया सी इंटीग्रेटर सर्विस डिजिटल नेटवर्क का लाइन हो ही सी उदे बिच्ची डिजिटल सिकनल आ गया उदे स्टेंडर्ड आई एस डिन वरे पढ़ लेनिया थोड़ा जा सैट ओफ कॉम्निकेशन स्टेंडर्स फर साइमल्टेनियस डिजिटल ट्रांसमिशन ओफ व्वाइस साइमल्टेनियस मतलब नाल-नाल कथा-कथा व्वाइस बीडियो डेटा एंड अड अधर नेटवर्क सर्व सबस्केशन सागदे सी अपन हांग धी मेन फीचर ओफ आईस डी यूद इस डैट इट कैन इंटेग्रेट स्पीच एंड डेटा ओं धा सेम लाइन सेम लाइन थे एपस तेलीफोन नेटवर्क सीगा बट एक प्रवाइड करा हुदा सी बट इट प्रवाइड से पैकेट स्विच नेटवर्क आल्सो अपास उन्हों ए नहीं समझे लगना भी सार्कट स्विच ते पैकेट स्विच की हुदा है स्पोज करो कम्प्यूटर ए है बैंगलोर दे विच् और लिए नेटवर्क क्या पूरा बहुत सारे कंप्यूटर है रास्ते वे लेवल ए होना मालो आपा हिथो दिल्ली जाना है बहुत सारे रास्ते ने जान दे ताह जो दोकबंदा है इदर नूबागए एक इदर नूब एदर न चला गया एक इदर नूबागए उन्हें फे विच किंदा है एक dedicated connection बननादा है ज़िधा एथों लाएके पहला happen connection set कर देया connection set कर देया ते फेर सयथ डेटाड़ करते जब आज कल MP विगरा MP गई है you nma MLA विगर MP मंत्री हिना वो सारे की कर देने और dedicated connection बनाओ देने सारे रूट ते पर पुर्स लगा देने दुझे बने नों परेशान कर देने फिर उत्तों दी जान देने तब मुबाइल फोन ते जड़ ट्रीशनल फोन अपना दुझे करें लेंड लाइन लगया हुंदा है जाब फोन ते कॉल कर दें जी एसम फोन आना वह इस्टैब्लिश्मेंट टे भी टाइम लगदा है ते एहे रिसोर्स रिजर्व करके रख लंदा है तांकर के दी कॉस्ट ज़्यादा पैंदी है जिनना समासी इत्थों लेके तो तक गल कर रहे हैं उनना टैम ए रूट नों होर को यूज नहीं कर सकता थी तांकर के पैसे ज देघिटल सब्सक्राइबर लाइन इजरा मौरम हुंद है यहें वाइफाई रौटर हुंद है जिम्हां जिछी करते हैं व यहें वाइफाई रौटर रौटर आर्चाइज ज्युज बाइफाओ करते हैं फास्त है यह दो तरीकित्पार फ़ सकते हैं ADSL दाउनलीडिंग स्पीड जधा हों धिया है ADSL हों धाए asymmetric digital subscriber line ते SDLS की हों धाए symmetric digital subscriber line ठीक है speed same हों धिया ते च डाउनलोडिंग दे अप्लोडिंग दे दे बिच डाउनलोडिंग धिया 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 दे आपने कराने जाओ क्योंकि सब्सक्राइब दाउनलोड करने चीज़ जाहना तब फिर कोशन की पुछ रहा सी कि ISDN दे बिच की हुंदा है दा साउंड इस नॉइस फ्री ते बलकुल ठीक है क्वालिटी जादा बदिया हुंदी है दूज्जे देनाडो डाइल अप देनाडो डाज नॉट र्कॉयर मॉडम एक अल ठीक नहीं है क्योंकि दिच मॉडम दा चाहिए या ISDN मॉडम चाहिए क्लियर सो फिर किड़ा ठीक है अगला कोशन केंदा आप बिच ओ फॉलिंग इस नॉट क्रेक्टर रिगार्डिंग पैरलर पॉर्ट ऑफ इन्पॉट और ऑट्पॉट डवाइस पैरलर पॉर्ट वारे पुछ रहे है दो तरह होंदे पोर्ट हुंदेने आप पहला देख लेने एक सीरियल पोर्ट हुंदा इक पैरलर पॉर्ट हुंदे देख और अजिकल नीगें होदे क्योंकि आजिकल से लैप्टॉप दा है या प्योटोप देख अपनु बता है कीवोड ते माउस बगरा लगाए अपा जिकल ता वाइरलस चैल्पीं है जित यस ज्यादा है नहीं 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 है क्योंकि और यूएस्बी दिनाड होंद है ठीक है सो एहे एदे बिचो पैरलर ते सीरियल दी गल करांगे अपा जे कर पैरल पोर्ट है ता आठ बिट कठियां पे दांगे अपा जा सेंडर दूसरा की है रसीवर ता आठ दियां आठ बिट कठियां ट्रेवल कर दिया ते दिनाड स्पीड बहुत ज्यादा फास्ट हुंदी है पैरल पोर्ट दी तो उमें ही सीरियल इंटरफेस दीजी कर अपा गल करिए सीरियल दे बिच जान दिया ता आठ बिट ही ने जी आठ बिट कर दा है इंटरफेस इंपूट और ऑड़ बाइस के ना पैरल पोर्ट दे रिगार्डिंग केडी इन गल क्रेक्ट नहीं है इट ट्रांस्मिट वन बिट ऑफ बाइट की के लिए एक बिट ट्रांस्मिट कर दा है वन एट टाइम एज सिंगल स्ट्रीम ओ बिट त आठ बिट के लोजा वन बाइट वान बाइट वी एट वीट इंड़ान बाइट ओर अट बिट्स ट्रीम दे बेच उना एक बिट रिख नहीं और लुड हो दे बिड़िट यह लिए पर फिर बी आप दे लेने इट इस ओफन कॉल्ड परिंटर बॉर्ड दे वीन यूसी पर बिल्कोल ठीक है ये यूज़ फॉर ट्रांस्मिटिंग फास्ट डेट ऑवर शॉर्ट इस्टने बिल्कोल ठीक है क्योंकि अठ तारा पैरल लगिया हुए ने तो फास्ट यूज़ कर देया पाए इट यूज़ टू कनेक्ट ए प्रेंटर रहे ता उहीं कर लाए अभी प्रेंटर पॉर्ट आ प्रेंटर नू कनेक्ट करने ली ता बरता है जाओ गई ता फिर यह अंसर है यह चीज़ आंत उसी स्क्रीन शॉट लाए सकते हो स्पीड हैं ट्रांसमिशन स्पीड औफ सीरियल पोर्ट Serial पोर्ट फीकल करते हैं सीरील पोर्ट फीड स्लो है हिदी फो फिशॉल पोर्ट हाइस थी है यहhun ते Сेरील पोर्ट के थे यूज़ना है मॉडन दे विच security cameras दे विच है ना एक इते यूदना है printer, hard drives, cd, drives थे parallel port यूज हूँद है ठीक है इते की कर देया serial port sends data one bit, bit by bit इते की कर देया multiple bits या 8 bits clear हुई गल, तो इह है वी पिज़ाओखासी के question अगला question है गा which of the following statement is correct है, एठ लिखे हैं जो किड़ी statement correct है statements is जा आ रहा हुआ थे, ठीक है typing mistake है, एक जएक तो ज़्यादा भी हो सकती है program called spider scan web periodically and maintain latest update in search engine केंदा search engine दे विचे प्रोग्राम spider होंदा है, जड़ा web नू प्रिवडिकली सर्च करदा है maintain करदा है latest update search engine दूसरा है, search engine operates on architecture of search query technical यह भी आप देख लेने है, ता component है अपनु important है पुछ्छा जा सकता है, search engine दे component केड़े केड़ेने, search engine दे search interface component है, क्रारल, web क्रारल भी बोल देया, इनू spider भी बोल देया, ते bot भी बोल देया, क्रारल होंदा है, एक indexer होंदा है, एक database होंदा है, क्रारल आप पिछली वीडियो चे कर चुके हैं, के पूरा internet देया, सारी यह वैब साइड ना दे जाके, क्रारल करके, मकडी मंगो पर्चे क्योरी पार्सर होंदा है, एक user query देन दे, user लिख देन दा, word that rhymes with orange, ठीक है, एक query नूँ पार्स होंदी है, क्योरी पार्सर होंदा है, जड़ा query ते कम कर दा, जो user नूँ चाहीद है, ओह बैब कराल नूँ पे जिन दा, जाके, वो सारी दुनिया तो लब के सार नू तरसरे ही, जब पार गाल करें, पहला था ठीक है, प्रोग्राम काल्ड स्पाइडर, स्कैन बैब, प्रियोडिकली स्कैन करदा रहना है, सर्च इंजन नू अप्डेट रखान देली, ते सर्च इंजन अप्रेट्स ओन आर्किटेक्चर ओ सार्च क्योरी टेकनीक, ता पार ग अगला कोशन हैगा, इनी डेटा एंक्रिप्चन हुनता, कोशन भी दोर हैगे, ते जमा हुनता, थकावट होगी बुली है ना, बुल या नियादा, गड़ा खडगया, तो डेटेल ची कर रहे हैं, आपका में में अंसर लबाउन दा कोई फैदा नी, मैंनू वधिया नी थोड़े जी दिन नहीं के मैं लोगा एक्सपेक्टेड है, अपनी कोई सच डेटा नी आई, पेपर दी है न, अमीद है के निडे आजू, नतीमा कोशन है, इन डेटा अंक्रिप्चन बिचो धी फॉलिंग इस पार्ट ऑफ पब्लिक की सर्टिपिकेट, कहना पब्लिक की सर नेच्चर है जीडा, ओह डोक्यूमेंट इसके ओटी प्रवाइड कर दा है, कोई भी इस डोक्यूमेंट पे यह दिया, यह उते ते साड़े सिगनेच्चर ने ता यूजर वेरिफाई कर लूगा, भी यह सिगनेच्चर है जीडा अथंटेक है, ते डेजितल डेजितल सर्टिपिकेट इसके की हुंदा है, नेम ओफ दा सर्टिपिकेट होल्डर, सर्टिपिकेट इसके जीडा हुदा नेम सीगा, सीरियल नंबर हो दे कोले की सी बिचे यूजट तो यूनिकली इडेंटिफाई सर्टिपिकेट बाई इंडिविजल, हर एक बंदाज मे आपने को ले दा अरकाड है दा अरकाड दा युनीक नंबर है ना हरे को ले expiration date वो कदो expire हो रहा है ते copy of the certificate holder public key ओधी public key ठीक है used for चलो रहा है ओधी public key ते digital signature digital signature ओधे की ने ओभी digital certificate दे पिछ ता लिखी होणगे यह उन्हें पुच्छा है डेटा भी हुंदा ते signature भी हुंदा दोनों यह ठीक होगे है न क्लियर अगे आगे आगया जी dial-up line is also known as तथ उन्हों याद हुगा भी dial-up line अपा पिछे पढ़के है यह dial-up connection जी दे विच आपा डाइल कर दे सी कि एक मॉडम देता हुंदा सी एक पास एक computer लादना सी हो PC एक इथी लगा दना सी नाली फोन जो टेलीफोन ता आपा डाइल कर दे सी ता ओ स्विचिंग हुंदी सी ता मालों यह तार है एक को इतार दे विचे आंदा है कदेता है तार इधर लागा दना ही करें इधर लाना सी स्विच्च हो जाना सी ता फिर इन्हों स्विच्च लाइन बोल दने आपा ठीक आंसर ए है आप कर चुके हैं अलड़ी मॉडम सी गा इंटरनेट डाइलप कनेक्शन दे विचे ता डाइलप कनेक्शन यूस स्टेंडर फोन लाइन ओही फोन लाइन यूस कर दा सी एंड अनलोग मॉडम अनलोग मॉडम सी ते इंटरनेट डेट रेट जड़ा सी ता श्पंजा के भी विच्ट सी डाइलप अगला है डायलप इंटरनेट एकसेश इस ए फॉर्म ऑफ इंटरनेट एकसेश दैर यूज फैसलिटीज और पब्लिक स्विच तेलिफोन नेटवर्क पीस्टीन यूज करदा है अगलों भी जिमें बैटरी यह पावलम चलाओना होना इस्विच नहीं लगया होना है तो आपने करांच भी तरह लगी आव यह नहीं है तो डायलप देविच टेलिफोन चलाओने या कदे यसी कंप्यूटर ते नेट चलाओने या ताफिर ए स्विच लाइन सी ठीक है सो आंसरे दा एसी सो एसी के जी बाई गस्त दो हियार 21 सावर इंस्पेक्टर दे प्राणे कंप्यूटर दे प्राणे कॉशन देखे आपा सो तुसी वीडियो नू लाइक ज्रूर कर देखरो क्योंकि बहुत मेंत लग दी है वीडियो बढ़ा उनते हैं कॉशन ने कली कली गल नू कड़ना ते सब्सक्राइब भी कर लेओ चैनल नू ते आप दे दोस्ता में तरह तो भी करा दे क्योंकि आप नमाई है जे तुसी आप भी सब्सक्राइब करो ते चार पंच जाने तो आप दे दोस्ता में तरह तो होर भी सब्सक्राइब करा हूं कि इस तिन अपने पार्ट होगे आठ पार्ट ने टोटल सव इंस्पेक्टर दिया आठ शिफ्ट आंज दे विचे पेपर होई सी उन्ना दी भी आप थोड़े पड़न दे लिए मैंनू थियूरी भी चाहिए थियूरी भी अप्रोप्रेट चाहिए क्योंकि चिज्जाने बेचे फिर आपा थोड़े कोले होर बहुत सारे से रियक्ट रहे है ना तो तुसी कन्फ्यूज हो जोंगे जिए मैं बहुत ज्यादा हैवी चीज़ां